नमस्ते दोस्तों स्वागत आपकार के गैड़ में आज हम आपको इस वीडियो में स्टेप बैस्टेप बताएंगे कि आप अपलोड डिफॉल्ट सेटिंग कैसे करेंगे यूट्यूब पर तो दोस्तों आफ इस वीडियो में अद्दग बने रहें तो चलिए दोस्तों शुर करना आपको क्रॉम ब्रॉजर में जाकर यूट्यूब को उपन करना है तो चलिए हम कर लेते हैं यह देखे दोस्तों यहां से आप कर सकते हैं नहीं तो आप यहां पर यूट्यूब सर्च करके कर सकते हैं तो दोस्तों मेरा यह रहा तो दोस्तों आपका डाक स्टोर्ड इस आपको क्या करना है यह और चैनल पर क्लिक करना है तो चलिए हम यूर चैनल पर क्लिक कर लेते हैं अब दोस्तों आपको यहां पर क्या करना है कस्टमाइज चैनल पर क्लिक करना है तो चलिए दोस्तों हम कस्टमाइज चैनल पर क्लिक करेंगे अब दोस्तों आपको क्या करना है आप देख लिजे यहां देख लिजे लेप्ट साइड अप्लोड डिफॉल्ट्स तो दोस्तों आपको इस पर क्लिक कर लेता है तो चलिए हम इस पर क्लिक कर लेते हैं अब दोस्तों आपको यहां पर बेसिक इंफर्मेशन फिल करनी है तो चलिए हम आपको बताते हैं क्या क्या आपको फिल करनी है तो दोस्तो आपको यहाँ पर टैटल देना है अपने वीडियो से समन दे तो दोस्तो हर वार आप जब भी वीडियो अप्लोड करेंगे वो अलग अलग टैटल का होगा दोस्तों आपको क्या करना है यहाँ पर अपने यूट्यूब चैनल का नाम देना है टाइटल में यूट्यूब चैनल का नाम देना है उसके बाद डिस्क्रिप्शन में दोस्तों हर एक वीडियो के लिए आप अलग से डिस्क्रिप्शन देंगे पर उसमें कुछ आपको पर्मानेंट देना होता है तो आपको क्या करना है अपने बारे में बताना है अपने यूट्यूब चेनल के बारे में पता देना है दोस्तो उसके बाद दोस्तो आपको क्या करना है अपने प्लैलिश्ट का लिंक दे देना है ताकि जब भी कोई सब्सक्राइबर यहाँ पर आ है तो वो वीडियो देख सके उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है फॉलो करने के लिए सोसल मेडिया का लिंक दे देना है यहाँ पर अब दोस्तों आपको क्या करना है नीचे चलना है यहां पर दोस्तों देख सकते हैं विजिबिलेटी तो दोस्तों आपको यहां पर पब्लिक कर देना है अगर हर बार आप वीडियो को पब्लिक करते हैं तो आपको यहां पर पब्लिक कर लेना है जब भी आप अपने वीडियो को प्राइवेट रखना आप टैग न में दोस्तों हर एक वीडियो का अलग अलग होते हैं तो दोस्तो आपको क्याकर नो आपको यहां अपने यूट्यू practically से संबंदित keyward दे दिनी है तो दोस्तो ये देख लिए मैं अपने YouTube channel का keyword मेरा YouTube channel का नाम elemento्रा आर के guide तो दोस्तो मैं अुपना YouTube channel का नाम यहां पर गुँन्जेर हों आप भी अपने YouTube channel का नाम दे सकते हैं टेग में उसके बाद दोस्तो आपको क्या करना है 2020 में जना common attribution license हैं तो दोस्तों आप इसे select कर लीजिए अगर आपके पास other other license नहीं है तो आप extended YouTube license को select कर लें जितने भी YouTubers वीडियो upload करते हैं वो अक्सर extended YouTube license को select करते हैं तो दोस्तों आप इजह ही select कर लें तो दोस्तों category section में आपको क्या करना है अपने वीडियो से संबंदित category को select करना है कि आपका वेब वीडियो किस category का है तो दोस्तों मैं अभी यहाँ पर people and blocks select करके रखा हूं जैसे मैं how to वाले वीडियो upload करता हूं तो मैं यहाँ से अपना वो change कर देता हूं अगर आप भी अगर आपका वीडियो जिस category का हो आप उस category को यहाँ से select कर सकते हैं अब दोस्तों आपको नीचे जाना है यहाँ पर देख लिजिए video language subtitle and CC तो दोस्तों आपको क्या करना है यहाँ पर अपने video का language select करना है मेरे वीडियो का language हिंदी है तो दोस्तों मैं हिंदी select कर रखा हूँ other language है तो दोस्तों आपको इस पर click करके आप अपना language select कर सकते हैं यहाँ पर दोस्तों caption certification में दोस्तों आपको non रहने दिना है उसके बाद आपको नीचे जाना है नहाँ पर देख लिए दोस्तों title and description language तो दोस्तों आप अपने description और title में ना title का भासा जो भी है आप उन्हें select कर लिजिए मेरा दोस्तों title और description में मेरा English रहता है तो मैं अपना language English select क्या हूँ आप अपने हिसाब से रख सकते हैं कि आप अपना description box में कौन से language को इस्तमाल करते हैं अगर आप Hindi करते हैं तो आप Hindi को select कर लिजिए अगर आप English करते हैं तो English select कर लिजिए उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना यहाँ पर comment section में आना है comment में दोस्तों आपको यहाँ पर देख लिजे मैं अभी यहाँ पर दिया हूँ allow all comment तो दोस्तो आप इस पर क्लिक करके disable कर सकते हैं hold all comments review कर सकते हैं तो दोस्तो अगर आप disable comments करेंगे तो आपके वीडियो पर comment नहीं आएगा comment एकसर नहीं बंद हो जाएगा अगर आप चाहते हैं कि जब भी कोई यूट्यूवर आपके वीडियो पर comment करें तो आप नहीं पहले देखें उसके बाद उसे वहाँ पर live होने दें तो दोस्तो उसके लिए आप अप्रूव करना होगा तो अगर आप चाहते हैं कि आप पहले देखेंगे comment को उसके बाद live होने देंगे तो आप इन्हें select कर लेजिए तो दोस्तो आपको यहाँ पर क्या करना है allow all comments कर देना है और इस box को टिक कर देना है यहाँ पर दोस्तो आप देख सकते हैं users can view rating for this video तो दोस्तो अगर आप इस पर टिक करेंगे तो आपका जो यूज सब्सक्राइबर है वो आपकी वीडियो का rating देख पाएंगे तो दोस्तो यह सारी setting कर लेने के बाद दोस्तो आपको क्या करना है set पर क्लिक कर लेना है जैसे ही आप से पर क्लिक करेंगे आपकी यह सेटिक पर्पनाइंटिली क्मपलीट हो जाएगा तो दोस्तो मैं आसा करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगे अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हुंगे तो आप इस वीडियो करें अगर आप हमारे यूट्यूब प्रेनल पर नहीं है तो यूट्यूब को सब्सक्राइब करें प्रेल एकम करें दो दो आए अंतर वीडियो देखने करें आपने दनी वाद जाहिंद